Welcome back. हमारे YouTube channel teacher Rahmat पर विभिन्न बोर्ड और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराने के साथ साथ शिक्षक और शिक्षा से संबंधित हर प्रमुख खबरें पहुंचाई जाती है। अगर आप एक शिक्षक या शिक्षक अभ्यर्थी हैं तो आप हमारे YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करें। हम आपको हर गतिविधियों से अवगत कराएंगे।
शिक्षा विभाग शिक्षित बिहार के प्रति अपनी संवेदनशीलता को दिखाते हुए एक बड़ा कदम उठाया है और उच्च माध्यमिक विद्यालय में प्रधान अध्यापक की भर्ती की विज्ञापन भी निकाल दी है। प्रधानाध्यापक का पोस्ट बहुत ही जिम्मेदारी भरा पोस्ट होता है। प्रधानाध्यापक विद्यालय के गार्जियन होते हैं। जिस प्रकार परिवार के सफल संचालन में गार्जियन की अहम भूमिका होती है, उसी प्रकार संपूर्ण विद्यालय में उसी प्रकार संपूर्ण विद्यालय के सफल शैक्षणिक संचालन के लिए प्रधानाध्यापक का अहम रोल होता है। इसी कर्तव्य के निर्वहन करने वाले बेहतर प्रधानाध्यापक के चयन के लिए बिहार सरकार ने बीपीएससी के माध्यम से चयन प्रक्रिया पूरा करने का लक्ष्य रखा है। शिक्षा विभाग की प्रधानाध्यापक भर्ती नियमावली और बिहार लोक सेवा आयोग की कंप्लीट गाइडलाइन पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। एक एक बिंदु हम आपको स्पष्ट रूप से सरल भाषा में समझाएंगे। कुछ माध्यमिक विद्यालय में प्रधानाध्यापक की भर्ती की प्रक्रिया क्या होगी, इस नियमावली के अनुसार चयन प्रक्रिया क्या है, एलिजिबिलिटी, एग्जाम पैटर्न, सिलेबस सब पर चर्चा करेंगे। दूसरी बात, बहुत सारे अभ्यर्थी को कंफ्यूजन है कि रिक्ति की संख्या कम कर दी गई है, क्योंकि अखबारों के माध्यम से यह बात सार्वजनिक था कि प्रधान अध्यापक और प्रधान शिक्षक की भर्ती आएगी पैंतालीस हजार से ज्यादा, लेकिन अभी जो भर्ती आई है वो मात्र 6421 है। दोस्तों, मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि ये जो भर्ती आई है ये केवल उच्च माध्यमिक विद्यालय के प्रधान अध्यापक की भर्ती है। एक और भर्ती आने वाली है, वो प्रधान शिक्षक की भर्ती होगी, उसकी रिक्ति की संख्या काफी ज्यादा है, चालीस हजार से भी ज्यादा। और उम्मीद है कि यह विज्ञापन भी एक से दो दिन के अंदर आ जाएगा, जिसकी सूचना हमारे चैनल टीचर रहमत के माध्यम से भी दी जाएगी। आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। एक एक बिंदु पर हम आपको विस्तार से समझाते हैं क्या खास है इस दिशा निर्देश में। उच्च माध्यमिक विद्यालय में प्रधान अध्यापक की जो भर्ती आई है 6421, इसकी विज्ञप्ति संख्या दो दो हज़ार बाईस है। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, जिसे आप बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भर सकते हैं।
मेरा जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो रहेगा how to submit application form, यानी आपको किस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म भरना है हम लाइव आपको दिखलाएंगे। कुल 6421 रिक्ति में 35% क्षैतिज आरक्षण महिलाओं के नाम है। इनकी रिक्ति अलग दी हुई है और कुल रिक्ति अलग दी हुई है कैटेगरी वाइज। आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे अनारक्षित की रिक्ति 2571 है, जिनमें 903 महिलाओं के लिए आरक्षित है। ईडब्ल्यूएस वर्ग को छह सौ उनचालीस रिक्ति मिली है और ईडब्ल्यूएस फीमेल को एक सौ नवासी। ये जो अनुमान पदों की कुल संख्या है इनमें पुरुष और महिला सब इंक्लूड है, लेकिन 35% जो क्षैतिज आरक्षण मिला है महिलाओं को, इस पर केवल महिलाओं की बहाली होगी। इसके अतिरिक्त दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अंतर्गत 4% क्षैतिज आरक्षण भी विकलांग को दिया गया है। दृष्टिबाधित मूकबधिर के लिए सैंसठ और पैंसठ पोस्ट है। बिहार लोक सेवा आयोग ने प्रमंडलवार स्वच्छ रोस्टर भी जारी किया है, जिसे आप बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। प्रधानाध्यापक का जो वेतनमान है वो पैंतीस हजार रुपया पर मंथ है। इसके अलावा बहुत सारे भत्ते दिए जाएंगे, डीए, एचआरए, ग्रेड पे आदि। अब हम बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में। सबसे पहली बात कि भारत का नागरिक हो और बिहार राज्य का निवासी हो, यानी डोमिसाइल लागू है इस भर्ती में। आउट ऑफ बिहार के लिए यह vacancy नहीं है। इसके अलावा पीजी होना चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट 50% अंकों के साथ। आरक्षित वर्ग को 5% की छूट दी गई है। इसके अलावा जो तीसरा एलिजिबिलिटी है वो है बीएड या समकक्ष। इसके अलावा अगर आप 2012 के बाद शिक्षक पद पर नियुक्त हुए हैं तो आपको सी टेट या टेट क्वालिफाई होना अनिवार्य है, क्योंकि शिक्षक पात्रता परीक्षा का प्रावधान 2009 में आया था। उसके बाद ही शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन राज्य भर में, देश भर में किया जाने लगा। बिहार में पहली बार शिक्षक पात्रता परीक्षा 2011 में आयोजित किया जाता है, यानी 2012 के बाद अगर आप शिक्षक बने हैं तो टेट या सी टेट पास होना अनिवार्य है। इस भर्ती में एलिजिबिलिटी के साथ साथ अनुभव भी चाहिए। अगर आप किसी सरकारी विद्यालय के शिक्षक हैं तो 10 वर्ष का अनुभव होना अनिवार्य है। अगर आप सीबीएसई या आईसीएसई के शिक्षक हैं तो 12 वर्ष का अनुभव होना अनिवार्य है। इसके अलावा अगर आप माध्यमिक नहीं बल्कि उच्च माध्यमिक के शिक्षक हैं तो आपके 8 वर्ष का अनुभव भी सफिशिएंट है। जितने भी योग्यता है या अनुभव है उसकी गणना 28/3/2022 तक ही की जाएगी।
उसके बाद अगर आपके अनुभव आठ पुर रहे हैं या आपके शैक्षणिक प्रमाण पत्र निर्गत हो रहे हैं तो वह अमान कहलाएंगे। हर भर्ती में एक उम्र सीमा होती है। इस भर्ती की जो उम्र सीमा है इस दिशा निर्देश में वो मिनिमम 31 और मैक्सिमम 47 है और उम्र की गणना 1 अगस्त 2021 तक की जाएगी और सेवानिवृत्ति की आयु 60 वर्ष है। आरक्षित वर्ग को 5 वर्ष की छूट भी दी जाएगी। अब हम बात करते हैं चयन प्रक्रिया के बारे में। प्रधानाध्यापक बनने के लिए टू स्टेप से गुजरना होगा। एक है लिखित परीक्षा, दूसरा है साक्षात्कार यानी इंटरव्यू। लिखित परीक्षा ओएमआर शीट पर होगा। 150 प्रश्न पूछे जाएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। परीक्षा में 100 अंक के समान अध्ययन के प्रश्न होंगे और बीएड कोर्स से संबंधित 50 अंक के प्रश्न होंगे, यानी 50 अंक के प्रश्न टीचिंग एप्टीट्यूड के ही होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है और गलत उत्तर के लिए 0.25 अंक काट लिए जाएंगे। परीक्षा की जो अवधि होगी दो घंटे की होगी। आगे वीडियो में हम सिलेबस पर भी चर्चा करेंगे। दूसरी बात मैं आपको बतला दूं कि इस परीक्षा की तैयारी हमारे YouTube चैनल पर भी कराई जाएगी, क्योंकि हमारे चैनल पर बोर्ड और प्रतियोगी परीक्षाओं की बेहतर तैयारी कराई जाती है। मैं आपसे आग्रह करता हूं कि आप हमारे चैनल को बेहतर एग्जाम प्रिपरेशन के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें। लिखित परीक्षा के बाद किसी प्रकार का साक्षात्कार यानी इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। परीक्षा के जो परिणाम होंगे उनमें 40% अंक लाना अनिवार्य है। आरक्षित वर्ग को थोड़ी छूट दी जाएगी। महिला आदि को 32% न्यूनतम अंक लाना अनिवार्य है। आप अंतिम रूप से चयन माने जाएंगे और आपका काउंसलिंग कराकर आपको विद्यालय में योगदान कराया जाएगा। लिखित परीक्षा के बाद औपबंधिक मेधा सूची तैयार होगा। अगर दो अभ्यर्थी के अंक बराबर माने जाते हैं तो अधिक उम्र वाले को वरीयता दी जाएगी। आरक्षण का लाभ केवल बिहार वासियों को ही मिलेगा। वैसे पूरी प्रक्रिया केवल बिहार वासियों के लिए ही है, लेकिन फिर भी आपको अस्थायी निवास प्रमाण पत्र लगाना अनिवार्य है। जाति का लाभ लेने के लिए जाति प्रमाण पत्र लगाना अनिवार्य है। ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट हैं तो आपको ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र लगाना अनिवार्य है। दिव्यांग अभ्यर्थी को दिव्यांगता प्रमाण पत्र लगाना अनिवार्य है। अब हम बात करते हैं शुल्क के बारे में। सामान्य अभ्यर्थी को 750 रुपया लगेगा। अनुसूचित जाति और जनजाति के अभ्यर्थी को मात्र 200 रुपया लगेगा। जितने भी महिला उम्मीदवार है उसे भी 200 रुपया लगेगा। दिव्यांग अभ्यर्थी को भी 200 रुपया लगेगा। यानी सामान्य अभ्यर्थी को 750, बाकी सबको मात्र 200 पे करना है। ऑनलाइन आवेदन 5 मार्च 2022 से स्टार्ट हो चुका है और अंतिम 28 मार्च 2022 तक आप कर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया पूर्णतः ऑनलाइन है, किसी भी प्रकार के हार्ड कॉपी विभाग को भेजने की आवश्यकता नहीं है। ऑनलाइन आवेदन कैसे भरा जाएगा, कंप्लीट जानकारी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे। पेमेंट किस तरह करना है यह भी हम आपको बतलाएंगे। बिहार लोक सेवा आयोग ने प्रमंडल वार रोस्टर भी जारी कर दिया है। अभी आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे बिहार के सभी प्रमंडल के कोटिवार रिक्ति। पूर्णिया में अनारक्षित के एक सौ छियासी रिक्ति हैं, वहीं पटना में 236। तिरहुत प्रमंडल की हम बात करते हैं तो अनारक्षित की रिक्ति 365 है। सभी कोटि में महिलाओं की रिक्ति आरक्षित है। दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए भी आरक्षण की अलग रिक्ति आ चुकी है, इसे आप प्रमंडल वाइज स्क्रीन पर देख रहे होंगे।
अब हम बात करते हैं प्रधानाध्यापक की बहाली का सिलेबस क्या होगा। जैसा कि नियमावली में हमने आपको दिखलाया है, 150 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे और 150 क्वेश्चन भी होंगे, जिनमें समान अध्ययन से 100 अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे और 50 अंक के प्रश्न बीएड के टीचिंग एप्टीट्यूड से पूछे जाएंगे।
बिहार राज्य लोक सेवा आयोग ने समान अध्ययन का सिलेबस भी जारी कर दिया है। इस विषय में ज्ञान विज्ञान के निम्नलिखित क्षेत्र से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। सामान्य विज्ञान के प्रश्न होंगे, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की समसामयिक घटनाओं से प्रश्न पूछे जाएंगे, भारत का इतिहास और बिहार के इतिहास की मुख्य विशेषताएं से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और इसमें बिहार का क्या योगदान था, इससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाएंगे। भूगोल और भारतीय राज्य व्यवस्था, साथ ही साथ भारतीय अर्थव्यवस्था से भी कुछ प्रश्न होंगे। प्रारंभिक गणित और मानसिक क्षमता जांच यानी मैथ और रीजनिंग के भी कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसी टॉपिक का विश्लेषण किया गया है, सामान्य विज्ञान में कैसे प्रश्न होंगे, भूगोल के प्रश्न कैसे होंगे, इतिहास में किस तरह के प्रश्न होंगे। खैर, इसकी चर्चा हम आपको उस समय कराएंगे जब आपको परीक्षा की तैयारी कराएंगे और उम्मीद है कि एक से दो दिन में हमारे क्लासेज भी स्टार्ट हो जाएंगे। आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बेहतर तैयारी के साथ साथ आपको यहाँ बेहतर परिणाम मिलेंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। इसी तरह के ज्ञानवर्धक जानकारी के लिए, परीक्षाओं की बेहतर तैयारी के लिए हमारे YouTube channel teacher Rahmat को ज़रूर सब्सक्राइब करें। आप हमारे टेलीग्राम चैनल टीचर रहमत को भी सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ हमारी वेबसाइट www.teacherrahmat.com को विजिट करें।